अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब की ओर बैल आइकन को प्रेस की लेटेस्ट वीडियो की नोडिकेशन सबसे पहले पाने के लिए चलते हैं हमारी आज की वीडियो के और आज की वीडियो में हम बात करने वाली है मोटरोला का जो मोटरोला 1 वीजन मोबाईल की रिलीजिंग डेट कर फरम हो गई है इसके बार हमें हम बात करने वाले हैं क्या कुछ है स्पेसिफिकेशन और क्या है प्राइज निकल कर आता है इसी मोबाईल का और चलते हैं हमारी वीडियो के और तो फटा फट से लाइक एंड शियर और सॉस्क्राइब जरू कीजिए सिनमा वीजन ऑप्टिक रेश्यो देखने को मिलता है और हैंड सेट में 2.2 गीगाहर्ट एक्जिनोस 9609 ऑक्ताकॉर प्रोसेसर का इस्तुमाल किया गया है और फोन में आपको 4GB RAM और इसमें आपको 120GB inbuilt storage variant देखने को मिल सकता है और इसका जो RAM variant है और भी आसकता है अब तो यही दिखा रहा है और इसके साथ आपको 512GB तक आप इसे expand कर सकते हैं microSDD card की मदश से और इसकी camera की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको double camera setup देखने को मिलता है जो कि होने वाला 48MP प्लस 5MP का इसका camera आपको देखने को मिल सकता है और इसमें आपको portrait mode digital 8X zoom और manual mode और cinema graphic और और auto HD mode आपको इसी phone में देखने को मिल जाएंगे अगर इसके front selfie camera की बात कर लेते हैं तो आपको 25MP का front selfie camera दिया गया है और यहां पर इसकी battery की बात कर लेते हैं आपको 300-500MP की इसमें battery देखने को मिल सकती है और आपको यहां पर turbo power fast charging support देखने को मिल सकता है और इसे आप 15 minute के charge करने के बाद आप इसे 7 गंटा यूज कर सकते हैं इसे कुछ leak निकल कर आ रही है इसी phone को लेकर और इसमें को 3.5mm का audio jack देखने को मिलता है NFC print sensor और Bluetooth USB Type-C आपको ऐसे feature इसी phone में देखने को मिलते हैं और यह तो पता चलेगा जब इसे launch किया जाता है क्या है एक्चुल में इसके जो specification यह तो अभी leak ही है तो एक्चुल में तभी पता चलेगा जब 20 June को launch करता है Motorola One Vision और तभी हमें पता चलेगा क्या है इसके original specification और उसके आपको अलग से video मिल जाएगी तो यह तो कुछ आज की video और रहें वन्ने मातर